Hello students, welcome back to Shubham lecturer channel. तो Student class 12 English grammar में Synthesis की सीरीज चल रही है, जिसका ये पार्ट टू वीडियो है। इससे पहले मैंने आपको Synthesis में पार्ट वन में बताया कि Synthesis क्या होता है, हम पार्टिसिपल्स को Synthesis में कैसे बदलते हैं, present participle, past and perfect participle को, ठीक है। उससे भी पहले मैंने आपको Direct एंड indirect के कई वीडियो बताए, छह से सात वीडियो, तो उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जाकर देख सकते हैं। तो आज के इस video में हम देखेंगे Synthesis का यूजिंग infinitive, यानी कि जब infinitive यूज किया जाता है तो दो सेंटेंसेज को हम आपस में कैसे ऐड करते हैं। जैसे देखिए infinitive होता क्या है, इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। तो infinitive होता है जिसमें ना, नी, ने आदि शब्द हो, ठीक है, आदि लगा हो तो वह infinitive होता है, ठीक है। सबसे पहले infinitive होता क्या है, infinitive में हम फा-, फाइनली प्रयोग करते हैं टू प्लस क्रिया की फर्स्ट फॉर्म का, ठीक है। तो पहले समझिए, हम रूल समझेंगे, फिर एग्जाम्पल को समझेंगे, और ये भी देखेंगे कि अगर infinitive जो है वो निगेटिव हो, दूसरा रूल, तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले फर्स्ट रूल देखते हैं, पॉजिटिव वाला। तो देखिए, यदि हिंदी में वर्ब में, ठीक है, ना, नी, ने आदि लगा हो तो वह infinitive होता है, यही इसकी पहचान है। infinitive की जो पहचान है, ना, नी, ने अगर लगा हो तो infinitive होता है। जैसे मैं एक एग्जाम्पल आपको बता सक-, बता देता हूँ, ठीक है। जैसे है कि वह अधिक धन कमाना चाहती है, ठीक है, कमाना चाहती है, ठीक है। उसे अब दूसरा देखिए, जैसे है आपका ही, जैसे इसका है वह क्रिकेट खेलना चाहता है, तो ना आ गया ना, तो यही आपका infinitive होगा, ठीक है। आगे देखिए, इसमें होता क्या है, इसमें हम टू लगाते हैं और क्रिया की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं, क्रिया की पहली अवस्था फर्स्ट फॉर्म के रूप में यूज करते हैं, ठीक है। अभी मैं एग्जाम्पल बताऊंगा, सब कुछ क्लियर आपका हो जाएगा जितना भी डाउट है। अब देखिए, बात किया जाए एक्टिव और पैसिव वॉइस में हम infinitive को कैसे यूज करते हैं, ठीक है। तो एक्टिव वॉइस में हम यूज करते हैं टू प्लस क्रिया की फर्स्ट फॉर्म को लगाकर, ठीक है, क्रिया की फर्स्ट फॉर्म। और अगर यही बात की जाए पैसिव वॉइस की, तो पैसिव वॉइस में हम क्या करते हैं, टू बी, ठीक है, टू बी। पैसिव वॉइस अगर आपने पढ़ा होगा तो infinitive भी पढ़ा होगा, ठीक है। तो टू बी प्लस क्रिया की थर्ड फॉर्म, थर्ड, ठीक है, थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब, ठीक है, ऑफ वर्ब, यानी कि क्रिया की थर्ड फॉर्म। क्रिया तो आपको पता होगा, जैसे खेलना, खाना, कमाना, ठीक है, ये सब क्रिया है आपकी। तो देखिए एक्टिव वॉइस अगर है तो टू प्लस क्रिया की फर्स्ट फॉर्म, पैसिव वॉइस है तो two plus, to be plus क्रिया की थर्ड फॉर्म, ठीक है। चलिए अब हम पॉजिटिव सेंटेंसेस जो होते हैं infinitive के, उनके examples को समझते हैं कि Synthesis में आपको कैसे इन्हें सॉल्व करना है। तो यहाँ पर लिख देते हैं ई एक्स एग्जाम्पल, ठीक है। समझिए एग्जाम्पल मैं एक लेता हूँ यहाँ पर सी, जैसे यहाँ पर फर्स्ट एग्जाम्पल मैं ले लेता हूँ, ही बॉट, ठीक है, ही बॉट ये बॉल, ठीक है, he want to play cricket, ठीक है, समझ में आया? बहुत सिंपल है। देखिए यहाँ पर दो सेंटेंसेस दिए गए हैं, यहाँ तक एक सेंटेंस, यहाँ तक एक सेंटेंस, इन दोनों को हमें जोड़ देना है और जोड़ना ही कहलाता है Synthesis, यानी कि जो अगर दोनों आपस में जोड़ देंगे आप तो वो Synthesis कहलाएगा। तो देखिए ही बॉट ये बॉल, ही बॉट उसने खरीदा ये बॉल एक गेंद, तो उसने एक गेंद खरीदा, he want to play cricket, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या कर दीजिए, यहाँ पर जो आपका है ये वांटेड रहेगा, ठीक है, सेकेंड फॉर्म वांटेड। तो he wanted to play cricket, वह क्रिकेट खेलना चाहता था, यानी कि सिंपली समझे उसने एक बॉल खरीदा, वह क्रिकेट खेलना चाहता था, खेलना में क्या आ गया, ना नीने आ गया, तो ये infinitive है, ठीक है। तो समझिए उसने एक बॉल खरीदा, वह क्रिकेट खेलना चाहता था, तो इसको कैसे जोड़ेंगे, तो देखिए ही बॉट को हम ऐसे रहने देंगे, ठीक है, ही बॉट ये बॉल, ठीक है, ही बॉट ये बॉल, ठीक है। अब देखिए टू प्ले क्रिकेट, क्रिकेट, ठीक है। देखिए सिंपली समझिए, एक अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया तो सब समझ लेंगे। ही बॉट ये बॉल, उसने एक गेंद खरीदा, ही वांटेड टू प्ले, देखिए टू और क्रिया की फर्स्ट फॉर्म आई है, ये infinitive है, मैंने आपको बताया था अभी ऊपर, यहाँ पर टू प्लस क्रिया की फर्स्ट फॉर्म एक्टिव वॉइस में, ठीक है। तो टू प्ले क्रिकेट, तो देखिए यहाँ पर क्या हो गया, ही बॉट ये बॉल, ही वांटेड हट गया, ठीक है, टू प्ले क्रिकेट। Direct हमने टू के बाद जो क्रिया है उसको और उसके बाद जो है इनको आपस में यहाँ पर लाकर जोड़ दिया। इसका हिंदी निकाले क्या होगा, ही बॉट ये बॉल टू प्ले क्रिकेट, उसने क्रिकेट खेलने के लिए एक गेंद खरीदा। देखिए कोई अंतर हुआ अर्थ में, कोई अंतर नहीं। उसने एक गेंद खरीदा, वह क्रिकेट खेलना चाहता था, यहाँ पर हमने लिख दिया उसने क्रिकेट खेलने के लिए एक गेंद खरीदा। अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं, लेकिन सेंटेंस आपस में जुड़ चुके हैं। यही है आपका Synthesis. चलिए आगे बढ़ते हैं अपना सेकंड एग्जाम्पल। फर्स्ट से अगर कम समझ में आया होगा तो सेकंड से फाइनली तो आ ही जाएगा। देखिए सेकंड एग्जाम्पल हमारा क्या है, जैसे है सी वर्कड, वर्कड हार्ड, ठीक है, क्यों? क्योंकि she wanted to earn money, ठीक है। अब देखिए इसका हिंदी निकालिए, एक बार हिंदी निकालेंगे तो सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। सी वर्कड हार्ड, उसने कठिन परिश्रम किया, उसने कठिन परिश्रम किया, सेंटेंस यहाँ पर खत्म हो गया, ठीक है। She want to earn money, वह रुपए कमाना चाहती थी या फिर धन अर, धन अर्जित करना चाहती थी, ठीक है, या धन कमाना चाहती थी, ठीक है। तो उसने कठिन परिश्रम किया, वह रुपए कमाना चाहती थी, to earn, देखिए टू और क्रिया की फर्स्ट फॉर्म आ गया, ये आपका infinitive है, ऐसे ही आपको पहचानना है, ठीक है। तो इसी प्रकार से आपको पहचानना है। देखिए मैंने infinitive में आपको बताया है कि टू प्लस क्रिया की फर्स्ट फॉर्म अगर है तो वो आपका infinitive है। तो यहाँ पर देखिए टू के बाद क्रिया की फर्स्ट फॉर्म है, ये infinitive है। तो उसने कठिन परिश्रम किया, वह धन कमाना चाहती थी। इसको कैसे जोड़ेंगे, जैसे वहां पर जोड़े थे सी वर्कड हार्ड, ठीक है, ये सी वांट वांट छोड़िए, टू से आप यहां पर लाकर जोड़ दीजिए टू अर्न मनी, ठीक है। He she worked hard to earn money, उसने धन कमाने के लिए कठिन परिश्रम किया। कोई भी इफेक्ट नहीं है सेंटेंस में, उसने कठिन परिश्रम किया, वह धन कमाना चाहती थी, तो इसी को हमने साधारण भाषा में लिख दिया है, उसने धन कमाने के लिए कठिन परिश्रम किया। समझ में आया? तो अगर infinitive में आपका जो है क्रिया की फर्स्ट फॉर्म टू के बाद क्रिया की फर्स्ट फॉर्म है तो उसी टू को लाकर यहाँ पर ऐड कर देना है, दूसरे से सेंटेंस को आपका बन जाएगा, ठीक है। यही आपका होगा Synthesis. अब बात कर लेते हैं नॉट वाले की। जैसे देखिए she worked hard, she she did not want to earn money, ठीक है। तो इसको हम कैसे बनाएंगे अभी समझते हैं। देखिए Student, हमारा रूल नंबर टू है कि यदि सेंटेंस निगेटिव है, दूसरा सेंटेंस यदि निगेटिव है तो टू प्लस एडजेक्टिव, आपको क्या लगाना है, टू लगा देना है, फिर उसके बाद में जो एडजेक्टिव है, जो उसकी विशेषता है उसको लिख देना। अभी मैं बताऊंगा एग्जाम्पल में। टू प्लस एडजेक्टिव के बाद टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करके दूसरे सेंटेंस का नॉट हटा देते हैं। सबसे पहले आप समझिए, यदि जो है आपका सेंटेंस निगेटिव है तो आप नॉट को हटा देंगे, ठीक है, नॉट को यहाँ पर यूज नहीं किया जाएगा, इसको हटा देंगे। उसके बाद में आपको क्या करना है, टी डबल ओ टू के साथ आपको एडजेक्टिव को ऐड कर देना है पहले, उसके बाद में टी ओ के साथ वर्ब को ऐड कर देना है। चलिए समझते हैं एग्जाम्पल से। तो एग्जाम्पल यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, ठीक है। तो एग्जाम्पल मैंने क्या लिया है, तो हम एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल लिया है मोहन वाज, ठीक है, was very poor, Mohan was very poor, he could not buy ये बाईसाइकिल, बाइसाइकिल, ठीक है। तो देखिए क्या है, Mohan was very poor, he could not buy a bicycle, यानी कि मोहन बहुत गरीब था, वह बाईसाइकिल नहीं खरीद सका, ठीक है, वह साइकिल नहीं खरीद सका, तो नहीं आ गया, नॉट आ गया, ठीक है, he could not buy a bicycle. तो इसको हम कैसे समझेंगे, इसको पहले समझिए, ठीक है। तो he could not buy a bicycle, इसको कैसे बनाएंगे, तो देखिए यहां पर क्या होगा, मोहन वाज, जब आप बेरी को हटाएँगे, ठीक है, बेरी, मैंने आपको बताया है कि जो विशेषता है एडजेक्टिव, उसके आगे आपको टी डबल ओ टू जोड़ देना है, टू प्लस विशेषता आपको लिखना है। तो यहाँ पर जो मोहन की विशेषता है वो गरीबी है, पुअर है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, मोहन वाज बेरी हटा देना है, to T double O too poor, ठीक है। जैसे मैंने ऊपर देखिए बताया है टी डबल ओ टू और एडजेक्टिव आपको जोड़ना है, तो एडजेक्टिव यहाँ पर आपका पुअर है, तो टू पुअर, ठीक है। अब आपको क्या करना है, टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जोड़ देना है, तो टू बाय वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है, बाय ए बाईसाइकिल, बाईसाइकिल। समझिए इसका साइकोलॉजिकल, साइकोलॉजिकली इसे समझिए। Mohan was very poor, Mohan बहुत गरीब था, he could not buy a bicycle, वह साइकिल नहीं खरीद सका। तो देखिए क्या बना, मोहन वाज, ठीक है, मैंने आपको बताया है, अब आप लिख देते वेरी पुअर, लेकिन रूल में क्या है, जो एडजेक्टिव है उसके आगे टी डबल ओ आपको लगाना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर एडजेक्टिव जो है उसके आगे टी डबल ओ लगाना है, तो पुअर जो गरीबी है वो मोहन की विशेषता है, तो मोहन की विशेषता के आगे हमने टी डबल ओ टू लगा दिया, ठीक है। तो मोहन वाज टू पुअर। अब देखिए फिर आपको क्या लगाना है, टू और प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो हमने टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, बाय, बाय आपका है वो वर्ड, वर्ब, सॉरी ये आपका क्या है, ये आपका है वर्ब, ठीक है, सॉरी। तो देखिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हमने लगा दिया, बाय माने खरीदना, ये वर्ब है, क्रिया कर रहा है, खरीद रहा है, ये बाइसाइकिल साइकिल, ठीक है। तो समझ में आया, Mohan was too poor to buy a bicycle, यानी कि मोहन बाईसाइकिल खरीदने के लिए बहुत गरीब है, ठीक है, समझिए। दूसरा एग्जाम्पल ले लेते हैं, आसानी से समझ में आ जाएगा। दूसरा देखिए हमने क्या एग्जाम्पल लिया कि you are very lazy, you are very lazy, ठीक है, you can not complete, complete the work, ठीक है, समझिए psychologically. You are very lazy, तुम बहुत आलसी हो, you can not complete the work, तुम कम जो वर्क है, ठीक है, काम है, उसको कंप्लीट नहीं कर सकते, तुम बहुत आलसी हो, तुम कार्य को पूरा नहीं कर सकते। तो इसको कैसे बनाएँगे, समझिए, बहुत ही आसान है। पहले आप लिखेंगे यू आर, देखिए यहाँ पर इसकी विशेषता क्या है, जो यू है इसकी विशेषता, कोई आदमी तो है, जैसे मैं कह रहा हूँ यू आर वेरी लेजी, ठीक है, तो मैं तुम्हें कह रहा हूँ, तो इसकी विशेषता है लेजी, लेजी मतलब है आलसी, तो मोहन आलसी है, मोहन गरीब है, अगर गरीब होता तो वो विशेषता होती। मोहन जो है एक स्टूडेंट है, वो उसकी विशेषता है, ठीक है। तो ये Mohan are very lazy, Mohan आलसी है, तो यू आर वेरी हट जाएगा, T double O too plus adjective, adjective क्या है, एडजेक्टिव का मतलब होता है विशेषण, ठीक है, तो ए हो जाएगा टू लेजी। अब देखिए टू लगा देंगे, मैंने आपको बताया था टू, अब क्रिया की फर्स्ट फॉर्म लगा देंगे, ये कैन नॉट नहीं लगेगा, ठीक है, जब ये आपका टू टी डबल ओ लग जाएगा। तो क्रिया की फर्स्ट फॉर्म क्रिया है आपकी कंप्लीट, मतलब पूरा करना, तो हम टू कंप्लीट लिख देते हैं, ठीक है, टू कंप्लीट the work ठीक है? बहुत सिंपल है, बस एक बार आप समझ चुके होंगे। दो एग्जांपल मैंने बताए। You are very lazy तुम बहुत आलसी हो। You can not complete the work तुम कार्य को पूरा नहीं कर सकते। तो देखिए यहाँ पर क्या है? You are too lazy जो इसकी विशेषता है, उसके आगे हम टी डबल ओ लगा देंगे। टू लेजी टू कंप्लीट क्रिया की फ़र्स्ट फॉर्म द वर्क ठीक है? ये समझ में आया, बहुत सिंपल है। तो ये थे आपके Synthesis में infinitive infinitive को हम कैसे Synthesis में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है? infinitive को हम Synthesis कैसे बनाते हैं, तो ये आपका था, ठीक है? तो इस प्रकार से आपको ये भी समझ में आ चुका होगा। इससे पहले जो मैंने Direct एंड indirect की वीडियोस बनाए उसको भी आप जाकर देख सकते हैं अगर इंटरेस्टेड हैं तो। और इसका पीडीएफ मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो भी आप जाकर download कर लीजिएगा। तो इस video में फिलहाल इतना ही, आप लोग तैयारी करते रहिए। इससे पहले जो मैंने Synthesis पढ़ाया part 1, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो जाकर वहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है? तो video को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें।